जैसा कि आप सब जानते हैं कि दिल्ली अपने पीने के पानी के लिए घरेलू उपयोग के पानी के लिए यमुना नदी पर डिपेंडेंट है दिल्ली में जो पानी हम अपने घरों में प्रयोग करते हैं वो दिल्ली के साथ वाटर ट्रीटमेंट प्लांट से आता है इन साथ Water Treatment Plants में यमना नदी के दो जगां से पानी आता है सबसे पहला वजीदाबाद बराज से पानी आता है हमारे तीन Water Treatment Plants में वजीदाबाद, चंदरावल और उखला उसके अलावा दिल्ली में यमना से पानी आता है मुनक कनाल के माध्यम से जिसकी दो सब ब्रांचिस हैं, CLC, Career Line Channel और DSB, Delhi सब ब्रांच मुनक कनाल के जो दो चैनल आते हैं, CLC और DSB इससे दिल्ली के साथों Water Treatment Plants में पानी जाता है दिल्ली और हर्याना का जो समझोता है, उसके अनुसार हर्याना को रोज एक हजार पचास क्यूसेक पानी मुनक कनाल से दिल्ली के लिए छोड़ना होता है अब हमारा डेटा बताता है कि पिछले पांच सालों में जब हर्याना एक हजार पचास क्यूसेक पानी छोड़ता है, तो गर्मी की वज़े से और रस्ते में पानी अगर एवापोरेट हो जाए, थोड़ा बिस्पर्स हो जाए अलगलग ट्रिब्यूटरी जें तो मई जून के महीने में 1033, 1040, 1021, 1015, 990, 995, इस रेंज में यानि 990 से लेके 1040 क्यूसेक पानी तक दिल्ली पहुँचता है, हर्याना 1050 क्यूसेक पानी जब छोड़ती है तो गर्मी के मौसम में दिल्ली में 990 से 1040 क्यूसेक पानी तक पहुँचता है इसको हम मेजर करते हैं बवाना कॉंटाक पॉइंट पे जहां पे DSB में भी और CLC में भी हमारे फ्लो मीटर लगे हो रहे यानी गर्मी के मौसम में भी पानी के इवैपरेट होने के बाद भी मिनिममम 995 क्यूसेक पानी हमेशा मुनक कनाल से दिल्ली में आता है लेकिन पिछले एक हफ़ते में जिस समय दिल्ली में सिवियर हीट वेव चल रही है जिस समय दिल्ली में पानी की कमी है जिस समय सुप्रीम कोट दिल्ली को अतिरिक्त पानी दिलाने का प्रयास कर रहा है हर्याना ने मुनक कनाल से पानी छोड़ना कम कर दिया है अगर हम अपना डेटा देखने जाएं और ये है हमारे मुनक कनाल में DSB और CLC में आने वाला डेटा हम ये देख सकते हैं कि 1 जून को मात्र 924 Q6 पानी पहुँचा 924 Q6 और 1 जून से 7 जून तक ये पानी लगातार कम होता गया है चार जून को ये 924 से 884 Q6 पहुचा 6 जून को 856 Q6 पहुचा और आज कल आज तो 8 जून होगा है कल 7 जून को मात्र 840 Q6 पानी मुनक कनाल से दिल्ली में आया है तो जो 1000 Q6 की जगा मात्र 840 Q6 पानी दिल्ली में आ रहा है यानी हर्याना अपना 1050 Q6 क पानी मुनक कनाल से नहीं छोड रही है मुनक कनाल से आने वाला DSB का पानी मुनक कनाल से आने वाला CLC का पानी दिल्ली के सातों वाटर ट्रीट्मेंट प्लांट्स में जाता है यह वजीराबाद, चंदरावल, ओकला, बवाना, नांगलोई, हैदरपुर, द्वारका दिल्ली के सातों वाटर ट्रीट्मेंट प्लांट्स में जाता है यानि अगर CLC और DSB का पानी इसी तरहां से कम रहा तो आने वाले दो दिन में दिल्ली के हर इलाके में पानी की कमी हो जाएगी एक तरफ वजीराबाद पॉंट का लेवल रोज गिर रहा है आज वजीराबाद का लेवल 669.5 पहुंच गया है जब उसे 674.5 होना चाहिए दूसरी तरफ मुनक कनाल में जो 1050 क्यूसेक पानी हरियाना को छोड़ना है हरियाना पानी नहीं छोड़ रही है क्योंकि दिल्ली में सिर्फ और सिर्फ 840 क्यूसेक पहुंच रहा है कहां जा रहा है बाकी पानी? अगर हरियाना 150 क्यूसेक पानी छोड़ रही होती तो पानी क्या रस्ते में गायब हो जाएगा? हर घर्मी में मात्र 50 से 60 क्यूसेक का वाटर लॉस एवापोरेशन से होता है तो ऐसा कैसे हो सकता है कि इस गर्मी में 200 क्यूसेक पानी का वाटर लॉस हो जाएगा? तो अगर 840 क्यूसेक पानी दिल्ली पहुंच रहा है इसका मतलब है कि हर्याना मुनक कनाल में पानी नहीं छोड़ रही है दिल्ली को उसके हिस्से का पानी नहीं दे रही है मैं हर्याना सरकार से अपील करना चाहूंगी कि हर्याना सरकार पानी पे राजनीती ना करे मैं हर्याना सरकार से अपील करना चाहूंगी कि दिल्ली के हिस्से का पानी छोड़े और मैं केंद्र सरकार से भी अपील करना चाहूंगी कि एक तरफ सुप्रीम कोट दिल्ली को अतिरिक्त पानी दिलाने का प्रयास कर रहा है माचल से केंद्र सरकार के अफसर कल भतनी कुंद बेराज पे एक्स्ट्रा पानी अतिरिक्त पानी छुड़वाने के लिए पहुँचे भी और दूसरी तरफ हर्याना जो दिल्ली के हक पानी है दिल्ली के हिस्से का पानी है वो भी दिल्ली को नहीं पहुचा रहा है तो मैं केंद्र सरकार से भी अपील करूँगी कि वो जल्द से जल्द इस सिचूएशन में इंटर्वीन करें मैं आपर यमुना रिवर बोर्ट से भी अपील करूँगी कि वो जल्द से जल्द इंटर्वीन करें और दिल्ली को दिल्ली के हग का पानी दिल्वाएं अगर हर्याना मुनक कनाल में एक हजार पचास की उसे पानी छोड़ रही है तो वो कहां जा रहा है कि यू दिल्ली के एंट्री पॉइंट पर जो बवाना का कॉंटाक्ट पॉइंट है जो वहां पर फ्लो मीटर लगा हुआ है वहां पे 7 जून को मात्र 840 क्यू सेक पानी क्यों आया कहां गया बाकी पानी आसमान खा गया धर्ती फट गई कहा गया वह फिर सारा पानी जब हर साल गर्मी में अगर आप इछले सालों का डेटा देखिए जैसे मैंने आपको बताया एक जून में पूरी गर्मी के बावजूद ऐसा नहीं है किसे विस्साल गर्मी पड़ी है एक हजार चौबेस क्यूसे एक हजार अर्टिस क्यूसे गर्मी के बावजूद दिल्ली पहुंचता रहा है 982 q6, 1,047 q6, 1,013 q6 तो ऐसा क्या हो गया कि अगर हर्याना पूरा पानी छोड रही है तो क्यों दिल्ली पानी नहीं पहुंचता यह बिलकुल साफ है कि अगर दिल्ली में 840 q6 पानी पहुंच रहा है हर्याना 900 Q6 से जादा पानी मुनक कनाल से नहीं छोड रही है तो मैं हर्याना वालों से यही अपील करूंगी कि पानी पर राजनीती ना की जाए पीने का पानी हर इंसान के लिए जरूरी है हर्याना में ये पानी इरिगेशन के लिए यूज हो रहा है दिल्ली वालों को ये पानी पीने के लिए चाहिए अपना धर चलाने के लिए चाहिए खाना बनाने के लिए चाहिए और अब हर्याना दिल्ली के हिस्से का पानी नहीं छोड रही है इरिगेशन में इस्तमाल कर रही है और दिल्ली में तरही तरही मच रही है अभी दिल्ली में पिछले दो दिन में वजीराबाद का लेवल गिरने से 8 mgd के पानी की प्रोडक्शन घटी है, दिल्ली में 1000 mgd के पानी के बजाए 993 mgd पे दिल्ली का पानी का प्रोडक्शन पहुच गया है अगर मुनक कनाल में पानी कल सुबह तक नहीं बढ़ा तो दिल्ली के सातों वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स का प्रोड़क्शन एफेक्ट होगा साथ M.G.D. पानी कम हो गया है सिर्फ वजीराबाद में कुछ पानी कम होने से लेकिन मुनक कनाल का अगर पानी का स्थर गिरता रहा तो दिल्ली के सातों वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स एफेक्ट होंगे और दिल्ली के सातों वाटर ट्रीटमेंट प्लांट्स एफेक्ट होने का मतलब यह है कि दिल्ली के हर हिस्से में पानी की कमी होगी तो इसलिए मेरी हर्याना सरकार से अपील है कि जल्द से जल्द दिल्ली के हिस्से का पानी छोड़े है अगर इस देश के लोगों को नीट के एक्जाम पर सवाल है अगर उसकी प्रक्रिया पर सवाल है अगर उसकी मार्किंग पर सवाल है अगर पेपर लीक होने पर सवाल है तो NTA एक ट्रांस्पेरंट इन्वेस्टिगेशन से क्यों बच रहा है अगर कोई गलती नहीं हुई है, अगर NEET का exam बिल्कुल साफ सुत्रे तरीके से हुआ है, अगर paper leak नहीं हुआ है, अगर marking ठीक तरीके से हुई है, तो क्यों NTA inquiry के लिए तैयार नहीं है? अगर सब कुछ ठीक हुआ है तो इंक्वाइरी में दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा लेकिन जिस तरह से NTA नीट पर इंक्वाइरी से बच रही है ये दिखाता है कि दाल में कुछ काला